दोस्तों, दूध में होता है लैक्टिक एसिड, जो हमारे चेहरे की सेहत को सुधारता है। ये त्वचा में कोलेजन की मात्रा को बढ़ाता है, जिससे हमारी त्वचा मुलायम हो जाती है। कच्चे दूध को अगर फेस पैक बना के हम चेहरे पे लगाते हैं तो हमारी त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, बहुत लाभकारी होता है। इससे सन टैन ठीक कर सकते हैं, डेड स्किन निकाल सकते हैं, चेहरे के काले दाग धब्बे इससे ठीक हो जाते हैं। किसी भी पैक को बनाते में अगर हम कच्चे दूध का इस्तेमाल करते हैं तो वो काफ़ी लाभकारी होता है। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है, कच्चे दूध का इस्तेमाल जब भी कर रहे हैं आपको अपने चेहरे को सूर्य की सीधी किरणों से हमेशा बचा के रखना है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल kudratcare में और मैं हूं मोनिका। आज मैं आपको बताने वाली हूं कि कच्चे दूध में दो बहुत ही बेहतरीन सी चीज़ें मिक्स करके आप अपनी रंगत को किस तरह सुधार सकते हैं। इस वीडियो में प्रिकॉशंस है, स्टेप बाय स्टेप हम चीज़ें करेंगे और इस वीडियो को पूरा देखिए यार, ध्यान से देखिए, मैं हर चीज़ एक्सप्लेन करती हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहती हूँ, तहे दिल से आभारी हूँ आपकी, आप इतना प्यार दे रहे हैं, वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट से कर लीजिए और मुझे बताएं कि आपको किस तरह के और भी वीडियोस देखना पसंद है, ताकि मैं आपके पसंदीदा टॉपिक्स पे वीडियोस बनाऊं तो आपको अच्छा लगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं दोस्तों। फिर से बोल रही हूँ, वीडियो को पूरा देखिए, ध्यान से देखिए, क्योंकि मैं, अ, जब आप बाद में कोई प्रश्न पूछते हैं ना तो एकदम से मुझे भी कभी-कभी क्लिक नहीं होता है कि ये कैसे था। ये जो, अ, रेसिपीज़ हम बताते हैं ना, मैं बताती हूँ जो रेसिपीज़, वो पहले मैंने ट्राई की होती है, उसका प्रोसीजर होता है, उसको स्टेप बाय स्टेप ही करना होता है और इंस्ट्रक्शंस भी होते हैं। और मैं कोशिश करती हूँ कि वीडियो में हर चीज़ आपको एक्सप्लेन करूँ। आप कंप्लेन भी करते हैं कि वीडियोस बड़े बनाती हूँ मैं, लंबे हो जाते हैं वीडियो, चलो कोई बात नहीं, चलिए फिर हम शुरू करते हैं। तो चलिए हम बना के देखते हैं। दूध में जैसा कि मैंने बताया कि हम दो ही चीज़ें मिक्स करेंगे दूध में, और ये आपको करना है हर रात सोने से पहले। दोस्तों इतना क्लीन होता है ना इससे फेस, मतलब आपको, अ, ग्लो आएगा। जब भी हम skin whitening की बात करते हैं ना तो आप लोगों को लगता है कि यार एक कोई चीज़ लगा लो और हम एकदम गोरे चिट्टे और एकदम <laughs> पाउडर जैसे हो जाए, ऐसा नहीं होता है। दो शेड आप इम्प्रूव कर सकते हैं अपनी स्किन को, वो भी इसलिए कि हम बहुत अच्छे से ध्यान नहीं रखते हैं, रेगुलरली क्लीनिंग नहीं करते, तो एक ना लेयर जम जाती है डेड स्किन की, डस्ट पोल्यूशन की। आपने अगर अपने आप को, अ, थोड़ा सा ऐसा, अ, ब्राइटन दिखना है, उसके लिए आपको दूध पीना पड़ेगा, हेल्दी डाइट लेनी पड़ेगी, हरी सब्जियां, पानी भरपूर मात्रा में पिएं। अब आपको लगेगा कि ये फालतू में वीडियो खींच रही है, तो चलो अभी मैं नहीं खींचूंगी वीडियो को। मैंने ले लिया एक कटोरी, इसमें हम मिक्स करेंगे दूध। जब, अ, दूध की बारी आती है ना, दूध की बात आती है, तो बहुत सारे लोग ऐसा पूछते हैं मुझसे कि यार दूध कच्चा कहाँ मिलता है।
जब भी आपने फेस की कोई रेसिपी ट्राई करनी है ना, तो यार तबेले से ले लिया करो दूध, कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा ले लिया करो, एक पाव ले लो, थोड़ा सा मेहनत कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, राइट। थैली वाला जो दूध होता है ना, वो ऑलरेडी गर्म किया हुआ होता है, इसलिए लंबे समय तक चलता है। तो आप क्या करें, अब कोई ऑप्शन नहीं है तो थैली वाला ही जो दूध होता है, पैकेट जो आते हैं ना अमूल वगैरह के, वो भी ट्राई कर सकते हैं। अभी और कोई ऑप्शन नहीं है तो कर लीजिए। दूसरी इंटरेस्टिंग चीज़ हम इसमें मिक्स करने वाले हैं एलोवेरा जेल, लगभग एक चम्मच। तीसरी चीज़ मैं आपको बताऊंगी, लेकिन ये जो विधि है ये स्टेप बाय स्टेप करनी है। पहला जो प्रोसीजर है इसका, ये हमने दो चीज़ें मिक्स कर ली हैं और इसको हम कॉटन की सहायता से पूरे चेहरे पे लगाएंगे। ये देखिए ये हो गया है, इसको मिक्स करने की आवश्यकता नहीं है, कॉटन से ही इस तरह से घुमाएंगे तो वो मिक्स हो जाएगा। तो ये कॉटन ले लिया है मैंने। इस तरह से आपने पूरे चेहरे पे हल्के हाथों से इसको पूरे चेहरे पे लगा लेना है और इस तरह से क्लीन करना है कि डस्ट सारी निकल जाए। ज़्यादा घिसना नहीं है, ऐसा नहीं है कि हम कुछ ऐसा बहुत ही लंबा चौड़ा प्रोसीजर कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये देखिए ये हो गया। फिर से बोल रही हूँ, करना आपने रात को ही है दोस्तों, अगर दिन में कर रहे हैं तो आपने तेज धूप में नहीं जाना है। खाना जब हम बनाते हैं तो अपने चेहरे को ढक के आप बनाएंगे, क्योंकि गर्मी नहीं लगनी चाहिए आपके चेहरे को, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये वाला जो मिश्रण है ये एक चम्मच लेना है दूसरी कटोरी में, क्योंकि ये ज़्यादा ही बनाना है आपको, ठीक है। ये हो गया है। अब इसमें हमने अपनी तीसरी चीज़ मिक्स करनी है और वो है चावल का आटा, ठीक है। चावल का आटा ही लेना है यार, चावल का आटा लेने के लिए बहुत ज़्यादा दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। आप किचन में जो चावल होते हैं वही लीजिए और मिक्सी में पीस लीजिए उसको और अच्छे से पाउडर बना लीजिए। तो इसमें मैं मिक्स करूँगी, उस हिसाब से मिक्स करना है कि थोड़ा सा लेप जैसा बन जाए, बहुत ज़्यादा भी नहीं थिक करना है और बहुत पतला भी नहीं करना है। तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखिए इतना सा लिया है मैंने, ज़्यादा नहीं लेना है आपको। मिक्स होने के बाद वही कॉटन जो हमने पहले यूज़ किया है वही लेना है और पूरे चेहरे पे अच्छे से इस वाले लिक्विड की मालिश कर लेनी है। ये प्रोसीजर जो है ये आप जब किचन का काम आपका निपट रहा होता है ना, वाइंड अप करते हैं आप किचन, बर्तन वर्तन लगा रहे होते हैं रात को, उस टाइम पे करें तो बीच में थोड़ा थोड़ा पोज भी आ जाएगा आपको, तो अच्छे से हो जाएगा मतलब ये। और ये जो ये है ना, इसको आप अगर अपने हाथों पे लगाएंगे ना, ये ये वाले जो एरियाज होते हैं ये बहुत अच्छे हो जाते हैं, तो ये लगा लेना चाहिए, अच्छा होता है ये, बहुत मज़ेदार काम की चीज़ है ये। तो मैं तो जब भी मौका मिलता है ना लगा ही लेती हूँ।
तो ये देखिए इस तरह से आप अपने हाथों पे भी लगा सकते हैं इसको। अब आप ये मत सोचिए कि मैंने हाथ धोए नहीं है इसलिए काला कालापन निकल रहा है इसमें से, ठीक है। अब ये होगा। अब आपने थोड़ी देर रुक जाना है, रुकिए, उसको आराम से थोड़ा सा टाइम दीजिए, उसको सेटल होने दीजिए अच्छे से, पूरा सेटल हो जाए। आप चाहें तो इस तरह से हल्के हाथों से मसाज भी कर सकते हैं। दो से पाँच मिनट मसाज कीजिए, ये ना बहुत अच्छा है, आप रोज़ करेंगे तो फ़ायदे ज़्यादा अच्छे होंगे। अच्छा, अभी ना सब लोग पूछने वाले हैं कि ऑयली स्किन है तो क्या करें, ड्राई स्किन है तो क्या करें, ये प्रश्न आता ही है और मैं समझती हूँ कि ये जेन्युइन प्रश्न है। मतलब हर पैक हर चेहरे पे नहीं लगता है, लेकिन ये वाला पैक हर टाइप की स्किन पे लगता है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये नहीं लगेगा। अच्छा, ये दो स्टेप हो गए हैं। अब तीसरा स्टेप कौन सा है? वही वाला फर्स्ट स्टेप जो है आपका, वही आपको दोबारा से करना है। आपने पूरे चेहरे को अच्छे से क्लीन करना है दूध और एलोवेरा से। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था कि तीन ही चीज़ें हम इसमें मिक्स करने वाले हैं, चौथी चीज़ की आवश्यकता है ही नहीं हमको। तो ये इस तरह से हो जाएगा। अच्छा, जिन लोगों की स्किन ड्राई है वो लोग इसको चेहरे पे लगे रहने दें, और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इसमें से स्मेल आती है, रात भर नहीं लगा रहने दे सकते, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसको ऐसे ही लगाएं और थोड़ी देर बाद वो थोड़ा ड्राई हो जाएगा। ज़्यादा लगे तो कॉटन को एकदम से सुखा लें, ये देखिए इस तरह से, और पूरे चेहरे को इस तरह से पोंछ डालें इससे और चेहरे पे लगा रहने दें, ठीक है। और जिन लोगों की स्किन में कील मुहासे हैं, पिंपल्स हैं, आ, मतलब काले काले दाग हो गए हैं या फोड़ा फुंसी है, उन लोगों ने क्या करना है, जिस पार्ट में आपके फोड़ा या फुंसी है उसी पार्ट में सिर्फ, हाँ, जो ये वाला जो मिश्रण बनाया था ना उसका थोड़ा सा लेप लगा लें, जैसे इस तरह से यहाँ मान लीजिए, लेकिन ये वाला जो लेप है ये पूरी रात लगा के नहीं रखना है, हुँ? सिर्फ दूध और एलोवेरा पूरी रात लगा के रख सकते हैं। लेकिन जो सेकंड वाला स्टेप हमने किया था वो सिर्फ प्रभावित एरियाज पे ही लगा के छोड़ें। उसका रीज़न भी मैं बता देती हूँ, क्योंकि उसमें हमने चावल का आटा मिक्स किया है। चावल का आटा स्किन को टाइट करता है। अगर हमारे स्किन पे झुर्रियाँ आ गई हैं, रिंकल्स आ गए हैं, तो उसको थोड़ा सा टाइट करता है। तो होगा क्या, रात को हम लगा के सो जाएं तो उसी पोर्शन में और जो होता है, लेकिन अगर ज़्यादा लगाएंगे तो इधर टर्न लेते हैं हम, उधर टर्न लेते हैं, तो वो स्किन ऐसे खिंचती है, तो बहुत अनकंफर्टेबल होगा आपको। तो आपने उसी एरियाज पे लगाना है और वॉश नहीं करना है। आपको सुबह उठते ही गुनगुने पानी से चेहरा धो देना है। लगातार इस्तेमाल करें, कम से कम सात दिन लगातार लगाएं इसको, रिजल्ट बेहतर मिलेंगे और अच्छे मिलेंगे।
आपने रेसिपी देख ली है, इस्तेमाल कैसे करना है वो भी बता दिया है मैंने, इंस्ट्रक्शंस है वो भी आप फॉलो कीजिएगा। आपके कोई भी प्रश्न है वीडियो रिलेटेड तो आप बिंदास मुझे बताइए, मैं सब प्रश्नों को रिप्लाई करती हूँ कमेंट बॉक्स में। और हाँ, आप मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ आप अगर कोई प्रश्न पूछेंगे ना तो शायद मैं जवाब नहीं दे पाऊँगी, लेकिन अपकमिंग वीडियोस जो होते हैं उनका अपडेट होता है वहाँ। और साथ ही साथ ये भी होता है कि हम आने वाले समय में कौन-कौन से वीडियोस बनाने वाले हैं, रेसिपीज़ किस तरह की हो सकती है, नया-नया मैंने क्या किया है या क्या करने वाली हूँ, क्या प्लान है, वो सब मैं अपडेट करती हूँ फेसबुक पेज पे और अपने इंस्टाग्राम पे। तो आप वहाँ फॉलो कीजिए और नए-नए फ़ोटोज़ ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, सलामत रहिए। Bye bye.